तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम majduri ka hisab करना सीखेंगे और साथ ही साथ पैसों का भी हिसाब करना सीखेंगे। तो ये वीडियो मजदूर भाइयों के लिए और जो भी मेरे प्यारे स्टूडेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं ना, उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में आपको बड़ी ही आसान तरीका बताया जाएगा जिसको यूज करके इस टाइप के कोई भी क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हैं बड़ी ही आसानी से। तो चलिए देखते हैं हमारा क्वेश्चन क्या है। सबसे पहले क्वेश्चन को केयरफुली पढ़ना है, समझना है, उसके बाद इसको हम बड़ी ही आसान तरीके से सॉल्व करेंगे। तो हमारा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। क्वेश्चन क्या है, ये राजू, राजू कौन है? तो राजू जो है ना एक लेबर है जो कि किसी कंपनी में काम करता है। तो राजू जो है दो सौ रुपये प्रतिदिन कमाता है, तो तीन महीना में कुल कितना रुपए कमाएगा? क्वेश्चन काफ़ी सिंपल है, बस आपको थोड़ा सा दिमाग का यूज करना है। देखिए राजू जो है एक व्यक्ति है जो कि मजदूरी करता है, यानी मजदूर है। वो जो है दो सौ रुपये प्रतिदिन, प्रतिदिन का मतलब क्या है, इसका संधि विच्छेद करेंगे तो प्रति मतलब होता है प्रत्येक और दिन मतलब होता है दिन, यानी प्रतिदिन यानी हर एक दिन वो जो है दो सौ रुपये कमाता है। तो तीन महीना में कुल कितना रुपए कमाएगा यह पता करना है। तो बड़ी सिंपल है, लिखेंगे यहाँ पे सॉल्यूशन, सॉल्यूशन लिखेंगे। सॉल्यूशन में क्या लिखेंगे, देखिए प्रतिदिन यानी हर एक दिन, यानी एक दिन का जो इनकम है राजू का कितना रुपए है, दो सौ रुपये। तो यहाँ पर हम दो सौ रुपये यहाँ पर लिख देंगे, लिख दिया हमने। अब देखिए तीन महीना का इनकम क्या होगा यह पता करना है। तो आपको पता होगा कि एक महीना में जो होता है ना, यहाँ पर देखिए एक मंथ, एक मंथ में जो होता है ना, क्वेश्चन सॉल्व करते समय हम तीस दिन काउंट करते हैं, यानी नॉर्मली एक महीना में जो होता है तीस दिन होता है। आप कहेंगे कि सर अट्ठाईस दिन का भी महीना लगता है, उनतीस दिन का भी लगता है और इकतीस दिन का भी लगता है, लेकिन ऐसा लगता है, लेकिन क्वेश्चन सॉल्व करते समय हम तीस दिन ही मान्य रखते हैं। तो अब देखिए एक महीना में हमारा तीस दिन होता है, तो दो महीना में कितना होगा, तो दो गुणे तीस करेंगे तो तीस दूनी के साठ हो जाएगा। अब तीन महीना में कितना दिन होगा, तो तीन गुणे तीस करेंगे तो यहाँ पर नब्बे दिन हो जाएगा। यानी एक महीना में तीस दिन, दो महीना में साठ दिन होता है और तीन महीना में टोटल हमारा नब्बे दिन होता है। तो तीन महीना का इनकम क्या होगा ये हमको पता करना है। तो तीन मंथ, यहाँ पर क्या है तीन मंथ, तीन मंथ के बराबर हमारा क्या होगा, नब्बे दिन होगा। तो यहाँ पर देखिए एक दिन का इनकम है दो सौ रुपये, हमको तीन महीना यानी नब्बे दिन का इनकम निकालना है। तो देखिए जहाँ पर एक दिन वहाँ पर हम डायरेक्ट कर देंगे नब्बे दिन, जहाँ पर एक दिन वहाँ पर डायरेक्ट करेंगे नब्बे दिन। अब देखिए हमने एक में नब्बे से गुना किया तब नब्बे दिन हुआ। तो मान लीजिए हम एक में नब्बे से गुना किए और यहाँ पर दो सौ रुपये है, तो इस दो सौ रुपये में भी आपको नब्बे से गुना करना पड़ेगा, रुपये है तो रुपये का सिंबल लगाएंगे। अब देखिए नब्बे दिन है तो ये तो नब्बे दिन लिखेंगे यहाँ पे, और बराबर के राइट में जब दो सौ का गुना करेंगे नब्बे में तो कितना होगा, देखिए दो नब्बे को होता है आपका अठारह, और ये दो जीरो आपको उतार देना है और इसमें का एक जीरो आपको उतार देना है, रुपये है तो रुपये का सिंबल हम लगा देंगे।
अब देखिए हमको तीन महीना का इनकम निकालना है तो नब्बे दिन के बराबर होता है हमारा तीन महीना। मैंने आपको समझाया है, यानी नब्बे दिन बराबर हमारा तीन महीना, चूँकि एक महीना बराबर तीस दिन होता है। अब देखिए जब नब्बे दिन का इनकम है अठारह हज़ार, तो तीन महीना का भी इनकम अठारह हज़ार ही रुपये होगा और यही इस क्वेश्चन का हमारा फाइनल आंसर है। तो देख सकते हैं कितने आसान तरीका से हमने मजदूरी का हिसाब किया। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। और इस तरीका के अगर आपको क्वेश्चन मिलता है तो आप बड़ी आसानी से उसको सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस टाइप के क्वेश्चन को आप सॉल्व करना सीख गए हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि अगले वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिले और आपके जो मजदूरी के हिसाब वाले क्वेश्चन हैं या कोई भी मैथ के क्वेश्चन है उसको सॉल्व करने में आपको सहूलियत हो और आपका मैथ काफ़ी स्ट्रांग हो जाए। तो मिलता है आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।